हालो फ्रेंट्स आयम यूर कुकिंग एक्सपर सफिया विलकम टो माई यूचिब चानल हैजरबादी तरका आज हम बनाएंगे चर्पटे और मभिदा चोले पुरी चोगां के लिए हमें चाहिए देड़ कप चने मैं ओवरनेट के लिए वाश करके सोप करने रखती है यह आपकное मसुरगा चाहिए हजविजाय के नमक चाहिए चार हरी मिर चाहिए रहा दिया और तमटो पेस्ट अब टमटो भीट डाल सकते मैं तो यह यह पिछूरी बना के लिए आप पलमटो यूस कर सकते आप यह तर प्लमटो पेस्ट यूस्टार रोस्टेड धनिया पॉडर है रोस्टेड कुमिन पॉडर है यह अनार दाना है 1 टी स्पॉन चाट मसाला है 1 टेबल स्पॉन लालमिच पॉडर है 1.5 टेबल स्पॉन हल्दी है 1 टेबल स्पॉन जिंजर गार्लिक पेस्ट है 1 टेबल स्पॉन गरम मसाला 1 टेबल स्पॉन जाएंचर पावडर चाहिए तीन ओनियंस को में चॉप करके रगते आप कुप चाहिए और कसूरी मेति डालने से टेस्ट बढ़ती है और जबदस रहते है यह होममेड कसूरी मेति है गर्मेई इसको ड्राइ कर लें वाश करके आप अच्छा सद्धू के वाश करके बहुत द दोना पड़ता है इसको रमल वगर रहती सेंड वगर इसको दो के करके मैं फिच में इसको में ड्राइ कर ली ऐसी ड्राइ हो गया देखे पाफत से मदस्कुश्बो आती इसकी आप भी ऐसी कीजिए बहुत आसानी है इसमें प्रसेचर शुप करके चने डाल रहें इसमें मै यह मसर की दाल भी डाल दे रहें जलाल में चडाल रहें हंदी जेरा पोल्डर धन्या पोल्डर रास डाल टे बॉक्त रासानी से बहुत जल्ड बन जाते इसमें मैं आलो भी बॉइल किया हुआ आलो भी डाल हुए थेल डाल गए अधर अधरकलसन कर पेस्ट शेल यह मैं इसमें पाने डाल कर चला रहा हुए शेल यह बर्ण्स अभी में बात्र मसाले डाल रहे हैं इसमें ये हाम चिर का पॉर्डर है ये अनार दाना है ये राक सॉल्ट है गरम मसाला हमेशा आखरे में डालना है थाकि इसके कुछ्ट को बरकरा लें आलो डालें आलो की साथ हारी मिर्च भी में स्लिक्ट कर लें और खसरी मेती डालें नमक हजबे जाएका नमक नमक चेक के डालें क्यूंकि चाथ मसाला में नमक रहता है इसके आखरे में आखरा मसाला डाल दोह जोगो तो पाइन सी ते यते है आप इसी तरह step by step follow करके बनाइए और अपने family के साथ enjoy कीजिएगा आप जरूर पसंद आएगी ये मेरा डिश आप subscribe जरूर करियेगा okay friends, I am your cooking expert Safiya, signing out from Hyderabadi Tadka, thanks for watching my channel, bye bye hello friends, subscribe करिये मेरे youtube channel, bell icon activate करिये, thank you